Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel stock market analysis. Guys बात करने वाला हूँ सेल के बारे में, steel authority of India limited के बारे में। स्टॉक के कल के सेशन में रिजल्ट्स आते हुए दिखे थे। इनफैक्ट परसों के सेशन में इवनिंग में रिजल्ट आए हैं और रिजल्ट्स के बारे में बताऊंगा मैं आप सभी को। साथ ही साथ डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट कराया स्टॉक ने। और स्टॉक की बात करूं तो 115 के लेवल्स पे फ्राइडे के सेशन में क्लोजिंग देता हुआ दिखाया हम सभी को स्टॉक। गाइस कहीं ना कहीं हम सभी देख रहे हैं कि मेटल स्टॉक जो है ऊपर से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से करेक्ट हो चुके हैं और अब इनमें एक सस्टेन मतलब कहीं ना कहीं एक लेवल पे बेस बनता हुआ दिख रहा है और वहीं पे घूम रहे हैं, ना ही उससे ऊपर निकल रहे हैं ना नीचे, एक तरीके से रेंज बाउंड भी कह सकते हैं। बट मैं कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूँ, कुछ जो चीज़ें जो मेरे समझ में आ रही हैं वो आप सभी के साथ मैं शेयर करूँगा। डिस्क्लेमर दे दूँ, जितनी चीज़ें मैं बोलूँगा यहाँ पे वो मेरा पर्सनल थिंकिंग है मेरी, वो आप सभी के साथ शेयर करूंगा। अगर आप उससे एग्री हो तभी कोई भी डिसीजन लें, या फिर उससे पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइसर से बात कर लें कोई भी शेयर सेल या बाय करने से पहले। देखिए इस वीडियो को बढ़ाता हूं आगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास है कोई भी स्टॉक जिससे रिलेटेड आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पंडित ब्रदर्स पे आके आप मुझसे जुड़ सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो मैं शेयर के आप सभी के साथ रिजल्ट डिक्लेयर कर, डिस्कस कर लेता हूँ। रिजल्ट्स की बात करूँ तो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट जो कंपनी ने शो करा वो 43.4 बिलियन रुपीस का प्रॉफिट शो करा है कंपनी ने 4.3 बिलियन रुपीस के मुकाबले ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, यानी कि बहुत बड़ा जंप देखने को मिला हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और हम सब कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि सारे मेटल शेयर जो हैं वो रिजल्ट्स बहुत ही ज़्यादा शानदार परफॉर्म कर रहे हैं, आप पेश कर रहे हैं पिछले दो क्वार्टर से। देखिए आप कहीं ना कहीं जेएसडब्ल्यू स्टील के भी रिजल्ट बहुत ही शानदार आए, बट स्टॉक कहीं ना कहीं अपसाइड में मूव नहीं दे पाया। लास्ट टाइम भी हमने देखा कि काफ़ी शानदार रिजल्ट्स आए थे। अभी सेल के भी मैं देख रहा हूं तो सेल के रिजल्ट देखिए 430 करोड़ का प्रॉफिट बढ़कर कितना हो गया, 4340 करोड़, यानी कि मतलब मोर देन 10 टाइम्स। तो चार हजार तीन तीस करोड़ का प्रॉफिट तैतालीस सौ चालीस करोड़ का प्रॉफिट हो चुका है सेल का। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात कर रहा हूं मैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करूं तो thirty eight point nine billion rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट आता हुआ दिखा है। रेवेन्यू की बात करूं 268 बिलियन रुपीस का रेवेन्यू आता हुआ दिखा है 169 बिलियन रुपीस के मुकाबले ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। गाइस एबिटा मार्जिन देखेंगे तो हम सभी यहाँ पे भी एक शानदार जंप देखने को मिला है। एबिटा मार्जिन की बात करूं तो 26.22% का एबिटा मार्जिन आता हुआ दिखा है 11.23% के मुकाबले ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। देख सकते हैं यहाँ भी एबिटा मार्जिन भी करीब करीब डबल से भी ज्यादा हो गया है। एबिटा रुपीस की बात करूं तो 70.34 बिलियन रुपीस का एबिटा रुपीस आता हुआ दिखा है वन नाइनटीन बिलियन रुपीस के मुकाबले, यानी 70 बिलियन का एबिटा रुपीस आया है 19 बिलियन के मुकाबले। तो यहाँ भी काफी ज्यादा शानदार रिजल्ट एक तरीके से आप कह सकते हैं कि बहुत ही शानदार आते हुए दिखे।
साथ ही साथ कंपनी ने इंटर्म डिविडेंड भी डिक्लेयर करा है। डिविडेंड जो है करीब करीब चार परसेंट, सॉरी, चार रुपए पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड अनाउंस किया है कंपनी ने। तो डिविडेंड देखा जाए तो काफी शानदार डिविडेंड भी पेश करा है कंपनी ने। देखिए अगर और ये डिविडेंड की एक्स डेट अभी मेरे को नहीं पता है, लेकिन हाँ ये अगर आप आ, कल भी मंडे को मार्केट खुलते अगर बाय करते हैं तो आप डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। कब तक होल्ड करना पड़ेगा? एक्स डेट तक होल्ड करना पड़ेगा मिनिमम, और उसके बाद आपको शेयर में दस पाँच दिन के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको डिविडेंड का पैसा आता हुआ आपके अकाउंट में दिख जाएगा। गाइस डिविडेंड चार रुपये पर इक्विटी शेयर के बाद मैं आप सभी के साथ अगर डिविडेंड यील्ड की बात करूं सेल की, तो डिविडेंड यील्ड बढ़ के हो गई है अब शेयर की करीब करीब गाइस अच्छी खासी हो गई है। यहाँ पे मैं शो नहीं हो रहा है अभी इस डाटा में, तो मैं आपको नहीं शेयर कर पाऊंगा, बट हाँ जैसे कि आप सभी देखते हैं कि डिविडेंड यील्ड अच्छी है सेल की। अभी चार रुपये इक्विटी शेयर का है। लास्ट टाइम भी मैंने देखा था करीब करीब चार ही रुपये का इक्विटी शेयर दिया था डिविडेंड भी। तो इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं क्योंकि मेरे पास पूरा डाटा नहीं है। आगे बढ़ते हैं गाइस, टेक्निकल्स के बारे में आप सभी के साथ कुछ चीज़ें शेयर करना चाहूँगा। स्टॉक का आरएसआई की बात करूँ तो 45 पे प्लेस्ड है। स्टॉक के प्राइस की बात करूँ 115 पे प्लेस्ड है। मेटल शेयर जो है काफी ज्यादा सबसे सस्ता मेटल में जो है वो सेल का शेयर है, सस्ता इनकेस वैल्यूएशन वाइज। देखिए जेएसडब्ल्यू स्टील जो है सबसे महंगा है valuation wise, Tata steel second number पे है और फोर्थ नंबर आपको सबसे सस्ता जो मिलेगा वो सेल का स्टॉक मिलेगा। सेल सबसे सस्ता है वैल्यूएशन वाइज पूरे मेटल स्टॉक में। और मेरा इस शेयर पे जो टारगेट है वो भी मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा। अभी जो चीज मेरे को पर्सनल थिंकिंग जो मैंने आपके साथ शुरू में ही डिस्कस करा, मेरी थिंकिंग जो है वो डिस्क्लेमर भी दिया कि ये मेरी पर्सनल थिंकिंग है, ऐसा कोई डाटा नहीं है, वो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूं। देखिए हम सभी ने देखा कि मार्केट में जो फॉल आया उस फॉल से पहले ही मेटल स्टॉक कहीं ना कहीं अंडर परफॉर्मेंस दे रहे हैं, उस फॉल से पहले से ही। देखिए मार्केट में पिछले हफ्ते बिकवाली आई उससे पहले से शुरू हुई थी, यानी मार्केट में दो हफ्ते से बिकवाली आई, मेटल स्टॉक करीब करीब एक महीने से टूट चुके हैं। अपने हाई से देखेंगे तो जेएसडब्ल्यू स्टील देखेंगे आप साढ़े सात सौ रुपए का शेयर आपको साढ़े छह सौ पे पड़ा मिल रहा है, वो भी दो महीने से। टाटा स्टील साढ़े पंद्रह सौ वाला साढ़े बारह सौ तेरह सौ पे घूम रहा है। जेएसडब्ल्यू सॉरी सेल का स्टॉक भी अराउंड अराउंड वन फिफ्टी का शेयर आपको one hundred, one fifteen, one twenty यही मिल रहा है। तो ये स्टॉक्स में पहले ही बिकवाली आ गई है। वहीं आप अगर दूसरी जगह देखेंगे तो सितंबर के महीने में 2021 में सबसे ज्यादा बिकवाली हुई है एफआईआई की तरफ से। डाटा निकल के आया तेईस हजार करोड़ की बिकवाली करी है उन्होंने, और इस तेईस हजार करोड़ की बिकवाली में इन दो हफ्तों में जो मार्केट गिरी है वहां पे मेटल स्टॉक्स में बिल्कुल फर्क नहीं पड़ा। तो अब मुझे जो लग रहा है, मतलब मेरा जो मतलब दिमाग कह रहा है, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो कह रहा है कहीं ना कहीं सेक्टर रोटेट होगा। सेक्टर रोटेशन में जो लीड कर रहे थे मार्केट को, फॉर एग्जाम्पल IT हो गया आपका, जो लीड कर रहे थे, अब वो कहीं ना कहीं उन्हीं में मुझे लग रहा है जो एफ आई एस देखो माल तो बेच रहे हैं, हम सभी नहीं देख रहे हैं, तो कहां बेच रहे हैं? देखिए मेटल स्टॉक वहीं के वहीं पड़े हैं, जो आईटी स्टॉक्स है उनमें कहीं ना कहीं ऊपरी लेवल से प्रेशर आता हुआ देखा। टीसीएस जैसे शेयर टॉप से अपना करीब करीब 10% से ज्यादा करेक्ट हो गया है। तो कहीं ना कहीं अब मुझे जो लग रहा है सेक्टर रोटेशन होने वाला है, जहां पे आपको मेटल्स अब लीड करते हुए दिख सकते हैं दोबारा से। ऊपर से काफी करेक्ट हो गए हैं इस पूरी बिकवाली में, कहीं भी लोअर लेवल्स नहीं दिखा रहे हैं, अपने वहीं सस्टेन कर रहे हैं। इनफैक्ट ऊपर भी कल के सेशन में भी हमने देखा, फ्राइडे के मी सेशन में आई मीन कि मेटल स्टॉक कहीं ना कहीं लीड कर रहे थे, मार्केट गिर रही थी लेकिन मेटल में कोई दबाव नहीं था। तो अब मुझे लगता है कि देखिए एफ आई आई बेच तो रहे हैं बट कुछ ना कुछ खरीद भी रहे हैं, तो खरीदारी कहाँ हो रही है, मुझे लगता है यहाँ हो सकता है, हो सकता है उनका व्यू। ये मेरा पर्सनल थिंकिंग थी। अब बात करते हैं डाटा पे। देखिए सेल के स्टॉक की बात करूँ तो 115 पे चल रहा है, मैंने बताया आरएसआई इसका 45 पे प्लेस्ड है। 200 डीएमए देखोगे आप तो 106 पे। कहने वाली बात है जब तक स्टॉक एक सौ छह रुपए के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है ना तब तक ट्रेंड पॉजिटिव है। देखिए ट्रेंड पता लगाने के दो तीन तरीके होते हैं, या तो हायर हाई हायर बॉटम लगा रहा हो बॉलिंजर बैंड पे, बट वो बहुत डिफिकल्ट होता है तो हर कोई नहीं समझ पाता। तो सिंपल है, 200 डीएमए उठा लीजिए, 200 डीएमए के ऊपर जब तक आपका शेयर है तो लॉन्ग टर्म में वो पॉजिटिव ट्रेंड में है, लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म में नहीं, लॉन्ग टर्म में, यानी कि होल्डिंग वाले कैश वाले के लिए बात कर रहा हूं मैं अभी। स्टॉक में तेजी कब बन सकती है तो देखिए 100 डीएमए 124 का हो गया है स्टॉक का, 123.95 का। तो जब भी स्टॉक 124 रुपए के ऊपर क्लोजिंग देगा स्टॉक पॉजिटिव मोमेंटम में आ जाएगा बढ़िया वाले, और स्टॉक में आपको 140 टू 145 के लेवल्स जल्दी ही देखने को मिल सकते हैं। सवाल ये उठता है कि अभी क्या करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक होल्ड का है अगर किसी के पास पोजीशन और किसी के पास पोजीशन नहीं है तो 115 पे चल रहा है, आपको बाय करना चाहिए। 110 पे आता है और ऐड करिए, स्टॉक को होल्ड करिए। मुझे काफी बढ़िया लगता है इन लेवल्स पे ये स्टॉक, और मुझे जो लगता है स्टॉक आपको 150 से 175 के लेवल जल्दी दिखाना चाहिए। जैसा कि मैंने आपके साथ शुरू में ही डिस्कस करा कि पूरे मेटल एज अ पैक में स्टॉक सबसे सस्ता आपको मिल रहा है वैल्यूएशन वाइज, तो कहीं ना कहीं इसमें वैल्यू अनलॉकिंग होती हुई दिख सकती है आपको। रिजल्ट शानदार आ ही रहे हैं, डिविडेंड कंपनी दे रही है, तो इसमें आपकी पोजीशन है तो बने रहे, और अगर नहीं है तो फ्रेश एंट्री भी आप ले सकते हैं, बट छोटी क्वांटिटी में ही बाय करें क्योंकि स्टॉक हाई बीटा है। टारगेट होगा 140 का पहला, 170 का लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन आ सकता है वो टारगेट आपको आता हुआ दिख सकता है एक से डेढ़ साल के अंदर अंदर। तो ये मेरी वीडियो Sail Share पे आप सभी को समझ में और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a good day.